हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे टाइगर्स वर्सेस टस्कर्स के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Pondicherry T20 का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की चार टीम प्लस आपको यहाँ पे weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आप लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट है, बट उससे पहले जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही, आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो, बात की जाए यहाँ पे वेन्यू जो रहने वाला है वो रहेगा आपके लिए यहाँ पे cricket association Puducherry CHM ground Pondicherry India. तो ये इस ग्राउंड पे मैच होने वाला है जिसमें अभी तक इस टूर्नामेंट के सारे मैचेस हुए हैं और लास्ट टूर्नामेंट भी सेम ग्राउंड पे ही हुआ था। बाकी वेदर रहेगा क्लियर, रेन का कोई भी चांस नहीं है, आ, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, तो प्रॉपर आपको गेम होते हुए नजर आएगा। एक्सपेक्टेड स्कोर डेढ़ सौ के अराउंड आप एक्सपेक्ट को स्कोर कर सकते हो। और अगर बात की जाए कौन सी टीम स्ट्रांग है, मुझे लगता है आज कोई भी टीम जीत सकते है, किसी भी टीम का आप फेवर नहीं कर सकते ज़्यादा, तो दोनों टीम में से कोई भी विन कर सकते हैं, दोनों इक्वली स्ट्रांग है। बाकी इन्वेस्टमेंट इस मैच मीडियम रखना है। बाकी फॉर्मेट मतलब कितने ओवर का मैच है, बीस बीस ओवर का मैच ये होने वाला है। बाकी अगर बात करें यहाँ पे टस्कर्स के बारे में, तो टस्कर्स की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में दो मैचेस खेल चुके हैं, जिसमें एक मैच जीता इन्होंने और एक मैच ये हारे हैं। बाकी अगर बात की यहाँ पे दो मैचेस में क्या परफॉर्मेंस टीम की रही है, एक मैच हमारे टीम ने एक सौ बावन रन, ये पंद्रह ओवर का मैच हुआ था छोटा, फिर भी एक सौ बावन स्कोर की उन्होंने दो विकेट के नुकसान पर लास्ट मैच एक सौ पंद्रह पे ऑल आउट हो गए हैं। एक जीते हैं और एक ये हारे हैं। Possible playing line batting order जो टीम की रहेगी वो ये रहेगी यहाँ पे आर I N R आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगा, टीम का कैप्टन प्लस विकेट कीपर होने वाला और इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। और आपको ध्यान रखना हर प्लेयर की मैंने आपको पता है दो हज़ार बीस भी दो हज़ार इक्कीस में भी ये टूर्नामेंट हुआ था, तो ये दो हज़ार इक्कीस की मैंने परफॉर्मेंस लिखी हुई है और फिर मैंने जो इनकी परफॉर्मेंस लिखी हुई है वो लिखी हुई है यहाँ पे। अभी जो टी टेन टूर्नामेंट हुआ था I P L के साथ जो एक महीने पहले उसकी परफॉर्मेंस, और फिर अभी जो ये टूर्नामेंट चल रहा है बीस बीस ओवर का इसकी, तो दो से तीन टूर्नामेंट के स्टैट्स हर प्लेयर के अवेलेबल है, जिससे आपको एक प्लेयर की स्ट्रॉन्ग नॉलेज हो जाएगी और इसका कोई बहुत बेनिफिट हो सकता है। ठीक है, बाकी N R opening plus wicket keeping करते हुए नजर आएगा। दो हज़ार बीस के लास्ट, दो हज़ार इक्कीस के लास्ट पाँच मैचेस में अस्सी रन बनाए थे टी टेन वाले टूर्नामेंट में देखोगे तो यहाँ पे इसने एक हाफ सेंचुरी स्कोर की थी और कंटिन्यूसली तीस, अड़तीस, उनतीस तो कंटिन्यूसली अच्छा स्कोर भी कर रहा था, अच्छी फॉर्म में था। और इस सीजन और ये जो नया टूर्नामेंट चल रहा है बीस बीस ओवर का, इसमें छब्बीस और बीस रन की दो इनिंग्स खेल चुका है। विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट टीम में सेफ ऑप्शन है, वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। बाकी यार रामा मूर्ति के बारे में बात किया, टीम का ओपनर है, इसका कोई पास्ट का रिकॉर्ड नहीं है, फर्स्ट टाइम खेल रहा है और एक मैच खेला ओपन के बारह रन मारे। बाकी है एक कमलेश्वरन के बारे में, तो एक कमलेश्वरन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, टीम का सबसे बेस्ट ऑलराउंडर, सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है। पहले मैच में इस टूर्नामेंट में सत्तर रन बनाए, दूसरे में बारह बनाए, दोनों ही मैच में बॉलिंग करी, जहाँ यहाँ तीन ओवर में एक विकेट तो यहाँ दो ओवर में कोई विकेट नहीं मिला। और टी टेन वाले टूर्नामेंट में भी कमलेश्वरन ने दो हाफ सेंचुरी लगाई थी, दो बार चालीस से ऊपर स्कोर किया था, इंपॉर्टेंट है और अपने कंप्लीट ओवर भी कर रहा है, विकेट बैक टू बैक हर मैच में निकाल के टीम को दे रहा है। तो कैप्टनसी के लिए मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए कमलेश्वरन होने वाला है। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे ए आनंद कारगवे भी अच्छा बैट्समैन है और ओपनिंग भी कर सकता है, कई मैच में टीम के लिए ओपन भी किया है इसने, रेगुलर ओपनर भी रहा है। और टी टेन वाले टूर्नामेंट में इसने हाफ सेंचुरी स्कोर की थी, दो बार चालीस के ऊपर किया था। तो ऐसा प्लेयर है अगर सेट हो गया तो बड़ी इनिंग खेल सकता है। इस टूर्नामेंट में अट्ठाईस और चार रन की दो इनिंग्स खेली है, टीम में आप कंसिडर कर सकते हो, आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है ए आनंद कारगवे। बाकी अगर बात की यहाँ पे है टी एन थेनावनन के बारे में, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी लास्ट टी टेन वाले टूर्नामेंट में कुछ अच्छी इनिंग्स खेली थी back to back, but still मैं ग्रैंड लीग के लिए आपको ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है ग्रैंड लीग में। अगर इसके स्टैट्स हो गए टी टेन टूर्नामेंट में बहुत अच्छी बैटिंग की थी, जिसको बहुत अंडर एस्टिमेट किया जा रहा है, तो इसकी इनिंग्स काफ़ी अच्छी आई थी, ग्रैंड लीग के लिए हाईली रिकमेंड एन थेनावनन। बाकी पहले मैच में दो रन पे आउट हो गया। बाकी नितिन कुमार इसने एक मैच खेला जहाँ ग्यारह मारे, पाँच का कोई रिकॉर्ड नहीं, फर्स्ट टाइम खेल रहा है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। एस जहांगीर भी इनकी टीम का सेकंड बेस्ट ऑलराउंडर है कमलेश्वरन के बाद, और इसने भी बहुत ब्रिलियंट परफॉर्मेंस की है। और लास्ट टूर्नामेंट में भी इसने अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट किया था, सैंतालीस, पच्चीस, तैंतीस, इकतालीस, और बॉलिंग से भी इसने विकेट्स काफ़ी बैक टू बैक निकाले थे, तो इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। और इस टूर्नामेंट में भी एक विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, बाईस और सोलह रन की छोटे छोटे कैमियो खेले हैं, तो आपके लिए टीम में इंपॉर्टेंट बन सकता है और वाइस कैप्टनसी एक अच्छी सेफ ऑप्शन बनेगा जहांगीर भी। विघ्नेश के, के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे स्टेट लेवल का प्लेयर है, पुडुचेरी के लिए स्टेट लेवल तक खेलता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। टी टेन वाले टूर्नामेंट में ज़्यादा मैचेस नहीं खेला था, सिर्फ तीन ही मैच खेला था और तीन मैच में चार विकेट लिए थे। और दूसरी बात है कि दो हज़ार इक्कीस में देखोगे तो इसने बहुत विकेट निकाले, तीन विकेट यहाँ, तीन विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, तीन विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ। तो मेन इंपॉर्टेंट बॉलर है, अच्छा प्लेयर है और अभी तक इस टूर्नामेंट में दो मैचेस में एक विकेट निकाल चुका है, बैटिंग तो ग्यारह ही मारा, तो इंपॉर्टेंट बन सकता है, ऑलराउंडर सेक्शन में अवेलेबल है, बट बैटिंग ज़्यादा नहीं करता, बॉलिंग इंपॉर्टेंट है, बॉलर है ये। बाकी है सौरभ यादव, तो दो हज़ार इक्कीस में अगर बात की जाए उससे पहले तो उतना परफॉर्मेंस नहीं बट यहाँ पे जो भी टी टेन टूर्नामेंट गया था एक महीने पहले, उसमें अगर देखा जाए सौरभ यादव ने अगर देखा जाए यहाँ पे यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे विकेट्स भी निकाले थे एक आधे मैच में बैटिंग भी की थी, तो अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से टीम के लिए कंट्रीब्यूट कर सकता है और कहीं ना कहीं मैं टीम में कंसीडर कर भी सकता हूँ। काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर सौरभ यादव, विकेट्स भी हर मैच में निकाल के दे रहा था, जिस मैच में विकेट नहीं निकाला उस मैच में बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर रहा था। तो स्टार्टिंग के कुछ मैच उतने अच्छे नहीं रहे थे, बट अपने ओवर कंप्लीट करता है, इंपॉर्टेंट आपके लिए बनेगा। और अभी तक इस मैच इस टूर्नामेंट में दो मैच में तीन विकेट निकाल चुके, एक मैच में सात रन भी मारे हैं। मथन एम के बारे में अगर बात किया तो अभी तक सोफा टूर्नामेंट में मथन एम के बारे में बात किया तो दो मैच में तीन विकेट निकाल चुका है। मथन एम ने लास्ट टूर्नामेंट में भी विकेट्स अच्छे निकाले थे टी टेन वाले में, तो कंसीडर कर सकते हो। बाकी यहाँ पे अगर बात की जाए तो संता मूर्ति के बारे में, तो इनकी टीम का one of the best bowler है, ध्यान रखना, और विकेट टेकर बॉलर है। चाहे टी टेन टूर्नामेंट हो, बैक टू बैक हर मैच में दो दो विकेट निकाल के दे रहा था। चाहे उससे पहले लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस दो हज़ार इक्कीस में पाँच मैच में फिर ग्यारह विकेट निकाले थे। इस टूर्नामेंट में दो मैच में तीन विकेट निकाल चुका है, इसको किसी भी कॉस्ट में टीम से मिस मत करना। बाकी बेंच में अगर बात की जाए तो यहाँ पे है एम समीउल फारिस, एक मैच खेला जहाँ आठ रन मारे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, वैसे कोई पास्ट का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। बाकी पी मुरुगन के बारे में अगर बात की जाए तो ये परफॉर्मेंस रही है, इग्नोर करोगे तो बेटर रहेगा, मेरे अकॉर्डिंग उतना इंपॉर्टेंट हमारे लिए नहीं बनेगा पी मुरुगन। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे आ, अभी तक नहीं खेला है। बाकी शेखरन के भी स्टैट्स लास्ट टूर्नामेंट की रही है, ये सीजी है। पी आशीष, पी आशीष के बारे में बात किया जिसको I think सब इग्नोर कर रहे हैं, आपको अगर दिखता है Playing 11 में तो जरूर टीम में ट्राई करना, क्योंकि अच्छा बैट्समैन है। लास्ट ईयर भी हाफ सेंचुरी लगाई थी, यहाँ पे देखोगे तो दो, दो हाफ सेंचुरी लगाई थी यहाँ पे, और अभी टी टेन टूर्नामेंट में भी एक अच्छी मैच में अच्छी बैटिंग की थी, तो पी आशीष आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। बाकी है यहाँ पे नारायण केयर ने भी टी टेन टूर्नामेंट में बॉलिंग अच्छी की थी, बैक टू बैक काफ़ी विकेट्स निकाले थे स्टार्टिंग के दो तीन मैचेस में, बट उसके बाद थोड़ा ठंडा रहा था। तो अगर आता है तो ग्रैंड लीग में ज़रूर रिकमेंड करूँगा, क्योंकि अगर कोई ना ये प्लेयर खेलेंगे तो कोई ना कोई प्लेयर बाहर ही बैठेगा, तो इसलिए ध्यान रख के चलना ही है। एस राजा राम के बारे में अगर बात की जाए तो अच्छी बॉलिंग तो इसने उतनी नहीं करी थी, विकेट्स उतने ज़्यादा नहीं मिले थे, तो थोड़ा इग्नोर करोगे तो बेटर रहेगा फिलहाल स्मॉल लीग में। एन ठाकुर के बारे में बात की जाए तो एन ठाकुर की परफॉर्मेंस ये रही थी। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट बनेगा उसमें एन आर बनने वाला है, कमलेश्वरन, कारगवे, ग्रैंड लीग में थेनावनन, जहांगीर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, और विघ्नेश को ट्राई कर सकते हो, सौरभ इस ग्रैंड लीग के लिए अच्छा ऑप्शन बन सकता है, और मथन एम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों में, और समता मूर्ति को टीम में पिक कर सकते हो। तो कुछ प्लेयर इंपॉर्टेंट बनेंगे आपके लिए यहाँ पे टस्कर्स की टीम से, काफ़ी अच्छे प्लेयर्स इनकी टीम का अवेलेबल। टाइगर्स के बारे में बात करें, टाइगर्स की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में एक ही मैच खेला जहाँ एक सौ तेईस रन मारे, दो विकेट नुकसान पर वो मैच विन कर लिया।
और इनके लिए जो ओपनिंग कर रहा है और विकेट कीपिंग कर रहा है वो है एम माथवन, जिसने पहले मैच में थर्टी रन की इनिंग खेली और लास्ट टूर्नामेंट जो गया था अभी टी टेन का उसमें दो हाफ सेंचुरी स्कोर की थी। और यही प्लेयर वो है जो बैक टू बैक पाँच मैच में जीरो पे आउट भी हुआ था। तो एक तरफ ऐसा प्लेयर है जिसने पहले अच्छा खेला, फिर फ्लॉप रहा था बीच में, फिर बैकअप अच्छा गया था, तो इसलिए कहीं ना कहीं टीम में आप पिक कर सकते हो, या तो फ्लॉप होता है या तो बड़ी इनिंग खेलता है। बाकी विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के ही पॉइंट देता है। बाकी यहाँ पे आर रघुपति इसको बैटिंग सेक्शन में बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है। देखो इसके स्टैट्स टी टेन में एटी नाइन मारे हैं, छप्पन मारे हैं, पचहत्तर मारे हैं। ये तो सिर्फ इसने दस दस ओवर के टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस करी है। तो ऐसा प्लेयर है, बड़ी इनिंग खेलने में बिलीव रखता है। और पहले मैच थोड़ा जल्दी आउट हो गया तो लोग इग्नोर कर रहे हैं, टीम से मिस मत करना, मैं जरूर लेके जाऊंगा। अरविंद ने पहले मैच में मैच विनिंग और हमें काफ़ी अच्छा विन करवाया, हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, हाफ सेंचुरी स्कोर की। और लास्ट टी टेन टूर्नामेंट में दो हाफ सेंचुरी लगाई थी, तो इंपॉर्टेंट बैट्समैन है, अच्छा बैट्समैन है। बाकी अगर बात की स्टेट लेवल का प्लेयर है, बाकी जे कार्तिक है, इनको मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड कर सकता हूँ आपको। रीज़न क्या है कि लास्ट टी टेन मैच में उतना मौका नहीं मिल पाया क्योंकि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे रहता, बट उससे पहले दो हज़ार इक्कीस में अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पे कार्तिकेय ने की। तो अगर आता है ग्रैंड लीग में जरूर रिकमेंड करूंगा, क्योंकि थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे होने की वजह से कहीं ना कहीं मैं थोड़ा कई बार होता क्या कि रत्ना पार के ऊपर आता है बैटिंग करने। जो सबसे सरप्राइजिंग कल मेरे लिए रहा था वो था पारस रत्ना पार के ने ना बैटिंग करी ना मतलब बैटिंग आ नहीं पाई क्योंकि टॉप ऑर्डर ने जा दिया और बैटिंग ऑर्डर में इसका नीचे रखा था उन्होंने। जनरली ये फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन तक बैटिंग कर लेता है, बट बैटिंग भी कल नहीं आ पाई। दूसरा बॉलिंग एक ओवर भी नहीं करा जो कि और सरप्राइज था। तो इसलिए आज वाले मैच में थोड़ी कन्फ्यूजन बनी हुई है कि एक तो बैटिंग तो टीम ने इसको नीचे करवाई करवाई, साथ ही बॉलिंग भी नहीं करवाई, तो इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर होने के बावजूद मैं शायद ना पिक करूँ क्योंकि फिर आज वाले मैच में ऐसे ही हुआ तो फिर हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। बट आप जरूर ट्राई करना और ग्रैंड लीग में वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो, इनकी टीम का one of the best allrounder है। बाकी वी जे राम ने लास्ट टूर्नामेंट में बैटिंग से अच्छा कंट्रीब्यूट किया था, बॉलिंग से भी कुछ मैचेस में चार विकेट दो विकेट दो विकेट निकाले थे, तो ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है विजय राजाराम। जसवंत के बारे में बात की जाए तो वो पहले मैच में तीन विकेट निकाला, ये इनकी टीम का मतलब बोलोगे green for ever green bowler है। क्यों? क्योंकि ये टी टेन टूर्नामेंट है, बीस ओवर का टूर्नामेंट है, विकेट निकाल के टीम को देता ही देता है, तो इसलिए कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट बनने वाला है, इंपॉर्टेंट बॉलर है। बाकी यार विजय ने कल मैच में दो विकेट निकाले, अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और कल इसकी वजह से हमने अच्छा विन भी करा, तो अपनी टीम में पिक करके जाने वाला हूँ, अपने चार ओवर पूरे कंप्लीट करेगा। शरण भाई के बारे में बात किया, टी टेन टूर्नामेंट के उतना अच्छा नहीं किया क्योंकि पहले मैच में विकेट लेने के बावजूद उसको विकेट नहीं मिला था टी टेन में, बाद के मैच में बैक टू बैक, तो इसलिए पहले मैच में फ्लॉप रही है, तो इसलिए मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड कर सकता हूँ, स्मॉल लीग के लिए सेफ नहीं है। शिवा कुमार ने चार ओवर में एक विकेट, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जैकब ने दो हज़ार इक्कीस में खेला, टी टेन टूर्नामेंट नहीं खेला था, चार ओवर में एक विकेट लिया कल वाले मैच में।
यतीश कुमार यतीश कुमार इनके बारे में बात की जाए तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। सवारी भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मुर्गन भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। शिवा मुर्गन ने सिर्फ एक हाफ सेंचुरी स्कोर की, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, अभी तक नहीं खेला है। सुब्रमण्यम की परफॉर्मेंस ये रही है। तो आपके पास हर प्लेयर की डीप इन्फॉर्मेशन है, तो आप देखते हैं किसको टीम खिलाती है, किसको बाहर बिठाती है। और जिनको मैंने स्मॉल लीग के लिए रिकमेंड करा उसको स्मॉल लीग में, और किनको ग्रैंड लीग में रिकमेंड करा उसको ग्रैंड लीग में जरूर पिक करना। स्मॉल लीग में सेफ ऑप्शन रहेगा माथवन, रघुपति, अरविंद, ग्रैंड लीग में कार्तिकेयन। अब यहाँ पर रत्ना पार के बढ़िया प्लेयर तो है, बट वही कंफ्यूजन बनी हुई है, एक तो बैटिंग ऑर्डर नीचे, दूसरा बॉलिंग भी नहीं करी, तो इसलिए ग्रैंड लीग में ही ट्राई करोगे तो बेटर रहेगा। बाकी ये भी जीएल की पिक। स्मॉल लीग में यहाँ पे जसवंत, विजय, इनको ट्राई कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम और चार ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ। सेम टीम के साथ किसी भी ऐप में जा सकते हो, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला और सेम टीम को आप किसी भी ऐप में लगा सकते हो। ध्यान रख के चलना, क्योंकि कुछ रीजंस की वजह से कई ऐप्स को हम वीडियोस में शो नहीं कर सकते, बट लास्ट दो साल से ऊपर हो गया हमको इस ऐप में खेलते हैं विजन इलेवन पे। हमने बहुत अच्छी विनिंग करी है, रेगुलर विनिंग करी है, बैक टू बैक विनिंग करी है। इस ऐप का लिंक आपको जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। और ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो रेफर कोड। साइन अप जो करोगे तो आप रेफर कोड जरूर डाल देना, D O C T O R, doctor refer code रहेगा हमारा, doctor D O C T O R. Refer code doctor डाले तो फ्री का बोनस मिलेगा। दूसरा हमारी Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड होगी, सबको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम इस ऐप में नहीं आएगी। तो ध्यान से रेफर कोड का यूज़ कर लें साइन अप करते हुए। बाकी स्मॉल लीग की टीम जो मेरी रहेगी वो ये रहेगी, इसमें ज़्यादा चेंज आप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने अनार रखा है, माथवन रखा, दोनों ही विकेट कीपर को लिया क्योंकि दोनों ही विकेट कीपर अच्छे हैं और दोनों ही अगर कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी दे सकते हैं अपने को विकेट कीपिंग सेक्शन में। बाकी मैंने आनंद कारकवे, रघुपति अगर खेलेगा तो बड़ी इनिंग अरविंद को लिया है। मैं कार्तिक को ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा क्योंकि इन तीनों के कंपैरिजन में बैटिंग ऑर्डिंग बैटर ऑर्डर थोड़ा नीचे है, ऐसे बढ़िया बैट्समैन है बट ये तीनों को भी इग्नोर नहीं कर सकते। बाकी अगर बात की जाए इसके अलावा अगर आप किसी को ट्राई करना चाहते हो बैटिंग सेक्शन में तो फिलहाल मेरे लिए और कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ जय कार्तिकेयन को ट्राई कर सकते हो। बाकी शिवा मुर्गन एन के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे सिर्फ एक ही हाफ सेंचुरी स्कोर की थी, वैसे कोई बड़ा परफॉर्मेंस खास किया नहीं है बैक टू बैक। बाकी जहांगीर हमारे मेन ऑलराउंडर रहेगा, कमलेश्वरन टस्कर्स और कमलेश्वरन जहांगीर मेन ऑलराउंडर है। और आप एक एक्स्ट्रा बॉलर को ड्रॉप करके चाहो तो यहाँ पे जा सकते हो। आ, रत्ना पार्क है थोड़ा थोड़ा रिस्की रहेगा क्योंकि अगर सेम चीज़ हुई कि बॉलिंग ना करवाई और बैटिंग ऑर्डर नीचे रहा फिर रिस्की हो जाएगा मान ली, तो ग्रैंड लीग में जरूर रिकमेंड करूंगा। थेनावनन बैट्समैन है, ऑलराउंडर नहीं है, इसलिए अगर मैं रिकमेंड ये करूंगा कि ग्रैंड लीग में एज अ बैट्समैन ट्राई कर सकते हो। विघ्नेश अच्छा बॉलर है, स्टेट लेवल का प्लेयर है। पी आशीष मेन बैट्समैन है, भले ही ऑलराउंडर में दिया हुआ है, दो half century last season score की थी।
आता है तो जीएल में ट्राई करना। आप ध्यान रखना अगर ये आएंगे तो कोई ना कोई प्लेयर बाहर ही बैठेगा, तो ध्यान रख के चलना। ये मत सोचना कि मैं हर प्लेयर के बारे में बोल रहा हूँ कि ट्राई करना, उस चक्कर में कोई ना कोई दूसरा प्लेयर जरूर बाहर बैठेगा तो ये अंदर आएंगे। जैकब भी ऑलराउंडर है तो इसलिए मैंने फिलहाल इन दोनों को ही ट्राई करा है। बाकी मैंने जसवंत, आर विजय और संता मूर्ति, खासकर से मैं यहाँ पे तीनों को मिस नहीं करना चाहता। बाकी मथन की जगह यहाँ पे रत्ना पार के, या फिर आप जा सकते हो विघ्नेश के साथ, या फिर आप ये इनको पिक कर सकते हो। एक और अच्छा ऑप्शन है इसमें है सौरभ यादव, जो कि बैटिंग और बॉलिंग भी कर लेता है, बट ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। शरण भाई जीएल पिक, चार ओवर कंप्लीट करेगा। T ten tournament okay okay रहा था। बाकी वी राजाराम बॉलिंग करता है, कभी बैटिंग करता है, कुछ कंफर्म नहीं है, कभी भी कुछ कर लेता है, तो इसलिए लास्ट टूर्नामेंट में कई मैच में टीम के लिए ओपन भी किया था। टी टेन में ध्यान रख के चलना इस चीज़ को, तो मेन बैटिंग भी कर लेता है और बॉलिंग से ओके ओके एक मैच में चार विकेट भी ली थी, तो कैपेबिलिटीज़ के पास है बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करने की। बाकी यहाँ पे कैप्टन में कमलेशन, वाइस कैप्टनसी में जहांगीर बी के साथ जाना। आपके वाइस कैप्टनसी की जो ऑप्शन है कैप्टन तो कमलेशन को ही रखना। जसवंत, रघुपति, और यहाँ पे अगर आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो, ये कुछ ऑप्शन आपके लिए बनेंगे। ग्रैंड लीग की टीम वन के बारे में बात करें, ग्रैंड लीग की टीम वन मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहेगी। ग्रैंड लीग की टीम टू जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहेगी, और ग्रैंड लीग की टीम थ्री मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहेगी, और ग्रैंड लीग की टीम फोर ये रहेगी। बाकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की फाइनल जो टीम दूंगा मैं वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, जैसे मैंने आपको बताया। तो मिलते हैं फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी बजाना ताकि नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करूँ। तो जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।